नमस्कार आप सभी का स्वागत एक बार फिर से बहुत सारे लोग इंतिजार कर रहे हैं कि आर्बे असेस्टेंट का एड्मिट का वाएगा तो एड्मिट कार्ड से पहले मैं आप लोगों के साथ एक छोड़ा सा वीडियो लेकर आया हूँ कि एकजाम 26-27 में होने के कितने असार है और अगर 26-27 में एकजाम हो रहा है तक्रीबन 5 और 6 दिन के आसपास का हमारे पास समय है यह वीडियो संडे को मैं आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ मंडे से प्लान चालू होगा मंडे से फ्राइडे अगर सैटर्डे को भी मैं मान के चलो कि जिनका एक्जाम सैटर्डे को होना है तो तक्रीबन 6 दिन उनके लिए बचे वे है आई एक नज़र डालते है आर् 2627 माई को होगा टेंटेटिवली 90% चांसे यह थे कि 2627 तारिक को एक्जाम होना है अब बात यहां पर यह आती कि 2627 तारिक को ही एक्जाम क्यों होना है आपने देखा कि ESIC का पेपर जो की IDPS करवाता है उसमें 19 तारिक को लिया जब 19 तारिक का पेपर नहीं चेंज हुआ तो 2627 तारिक के पेपर को चेंज होने के आसार बिलकुल नहीं लग रहे हैं दूसरी कनफरमेशन हमें इस मैसेज ने यहां पर हमें दीए कि कॉल लेटर फॉर प्री एक्जामिनेशन विल स्टार्ट सून अब जैसे ही विल स्टार्ट सून लिखाया तो मार्केट में निउस फै चीज पे वीडियो देखना बंद करें हम इस चीज पे सोचना ज्यादा शूरू करें कि अगर पेपर 2627 को हुराए तो हमारी स्थती क्या बन रही है तो उसी के लिए मैंने आपके लिए वीडियो रिकार्ट कर रहा हूं कि admit card आउट मैं ऐसा कह रहा हूं कि admit card आ चुका है आ आप इंतजार बिल्कुल भी मत कीजिए ऑफिशल आने का 2627 में paper है यह 90% दिमाग में रखके चलिए तो छे दिन की strategy कि यानि कौन सी किताब आपको पढ़नी चाहिए कौन से PDF आपको लगानी चाहिए कौन सी class आपको देखनी चाहिए और कौन से mock यह सब कहां से करें तो basically मै math की strategy आपके साथ share करूँगा नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अरुन सिंग रावत चली शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपके साथ बात करूँगा कि books अगर मैं किताबों की बात करूँ आपके पास 6 दिन बचे हुए हैं 6 दिन में मैं यह नहीं कहूँगा कि आप पूरी ब यह समझ लीजे कि maximum marks score करें उधारन के लिए जो मैं आपको किताब suggest करूँगा वो आपको कहूँगा कि 6 दिन में आपके वाल मेरी यह वाली किताब लगाई है ब्रह्मास्तर वाली क्यों लगाई है क्योंकि ESIC के paper में 10 से 12 question जो है इस किताब से पूछे गए थे यानि इस कित किताब के pattern पर जो सवाल थे बच्चों ने मुझे बताया कि सर मैट्स में 25 में से 25 अमने score किये due to this book क्योंकि simplification ही 12-13 marks का आ गया और यह किताब simplification, approximation, number series और quadratic के लिए सबसे बहतरीन किताबों में से यह कही है पतलब इसके जैसी किताब market में है यह नहीं तो अगर आप इस समय किताब को refer करना पसल करेंगे तो मैं आपसे कहूंगा कोई किताब मत पढ़िए केवल यह किताब आप देखिए और कुछ भी नहीं, 6 दिन में आप इस किताब को ही लगा सकते हैं और कोई किताब आप अभी नहीं लगा सकते हैं ठीक है, अगर आपको D.I.E. पढ़ना है तो D.I.E. के लिए मैं यह वाली बुक आपको सजेस्ट करूँगा, बट यह किताब आपको हेल्प करेगी अभी नहीं, जब आप मेंस की तैयारी में आ जाएंगे, फिलाल के लिए आप केवल इस बुक को मैं आपसे रिकमेंड करूँगा, यह आपको अवेलेबल हो जाएगी, मैटस्वारूंसर.com और Amazon पर, दूसरा आता है कि PDF कौन से लगाएं, सातियों, PDF की अगर मैं बात करूँ तो मैंने आप लोगों के लिए 1000 कोशन का मौक टेस्ट है, 1000 कोशन के PDF तयार किये हैं, अब देखिए, एक्जाम कैपसूल के नाम से हमने PDF आपके लिए तयार किये थे, 1000 कोशन के मौक टेस्ट PDF, जिसका शेडूल भी मैंने शेयर किया था, मुझे नहीं बता कि वो आप फॉलो कर रहें कि नहीं कर रहें, हर प्राक्टिस सेट में हम लोग 50 कोशन को कवर करते हैं, मतलब एक प्राक्टिस सेट 50 कोशन कवर करता है, और हमारा कहना ये था कि ऐसे ऐ ये कहां मिलेंगे, मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको मिलेंगे टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर सर्च करना है, मैटसमा अरुन सर्, और जैसे ही आप सर्च करेंगे, आप मेरे टेलीग्राम को जोइन करेंगे, जब आप टेलीग्राम को जोइन करेंगे, वही पर आ मौक टेस्ट और पीडियाफ को लेकर कि मौक टेस्ट और पीडियाफ देस्ट बेस्ट सोर्स बेस्ट कॉंटेंट सॉलूशन के साथ है जो कोशन्स आप से नहीं बनते उसी टेलिग्राम में डाउट गूरूप भी यह वहाँ पर पूछ सकते और नहीं बन रहा है मुझे आप कीजिए मैं उसको यूटीब पर डिसकस करूंगा अब बारी आती है कि यह सब करने के बास सर लाइव क्लासेस कौन-कौन सी आप हमें दोगे आने वाले छे दिनों में आने वाले छे दिनों में मैं आपको यह क्लासेस प्रोवाइड करने वाला हूं तो शेडूल कुछ इस मैं आपको एक दिन में केवल और केवल धाई गणते पढ़ाओंगा ज्यादा क्लास लेना मेरा मकसद नहीं केवल धाई गणते है जिन बच्चों का भी मैट्स कमजोर है उनको धाई गणते मेरे साथ मैट्स पढ़नी ए ढ़ाई है कहां कहां पढ़नी है सुनिएगा सुबह साड़े नो बजे से लेकर सुबह साड़े नो बजे से लेकर दस बजे आधे घंटे मैं आप लोगों के साथ सुबह सुबह मौर्निंग में आपका एक टेस्ट लूँगा आदे घंटे का अनाकैडमी free class पर live test होगा ये live test आपको पूरे दिन की शुरुवात कैसे करनी है वो बताएगा ये live test का schedule आप एक बार देखेजिए live test का schedule कुछ इस तरीक ऐसे है कि Monday को हम करेंगे test on approximation तो Monday को हमने देखा कि approximation पर हमने test किया तो approximation पर test करने के बाद आपको पता लग जाएगा कि ये topic मुझे पढ़ना चाहिए है नहीं चाहिए ऐसी आप mangalvark को आएँगे तो test on simplification fitness day को आप आएँगे test on missing numbersaries test on wrong numbersaries और test on quadratic मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर तकरीबन 50-50 questions cover कर लूँ पचास नहीं तो 25-40 questions आपके साथ इस आदे घंटे के session पर क्योंकि आदे घंटे का session poll के साथ होगा मतलब आप आएँगे poll करेंगे और अपनी live rank check करेंगे तो 50-50 का यह मैं target plan कर रहा हूँ कि Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday Friday यह 5 दिन 9.30 में यह आपको decide करेगा कि आखिरकार हमारा जो speed math से वो कितना अच्छा है एक class तो आपको आदे घंटे की regular करनी है दूसरी class आपको करनी है पांच बजे से 6 बजे जिस पे मैं आप लोगों के साथ 35 questions complete mock test पढ़ाऊंगा आपने यहां तो के वल simplification दे सब किया लेकिन एक complete mock वाली जो feeling होगी कि mock test को कैसे attend करें अच्छा किस questions को पहले करें किस को बाद में करें arithmetic के कौन से सवाल हम छोड़ सकते हैं कौन से attend कर सकते हैं यह वाली feeling आपको यहां मिलेगी जो आप मेरे साथ पढ़ेंगे पास से 6 कहा पढ़ेंगे बताऊंगा ठीक है और शाम के साथ बजे से आट बजे special session on arithmetic जी हां कि arithmetic जैसे कमजोरी है हर किसी की तो arithmetic के लिए अलग session होगा topic wise revision ठीक है मैं भी आपको बता दूँगा असका भी schedule तो धाई घंटे ही आपको मेरे साथ पढ़ना है नोट कर लिजेगा साड़े 9 से 10 5 से 6 7 से 8 schedule कुछ इस तरीके से है साड़े 9 बजे वाले का schedule ये रहा ये class आपको मिलेगी मेरी profile पर आप जाएंगे अरुन सिंग रावात अन अकैडमी पर आप जाएंगे यहीं पर आपको free class मिलेगी question series के हमारे 13 session complete हो चुके हैं जिसमें मैंने तक्रीबन साड़े 400 question complete कर दिये हैं और उन साड़े 400 question के PDF को मैंने आपके booster की formula भी देना शुनू कर रहा हूँ तो साड़े 400 question 700 में से हमारे पढ़ा चुका हूँ है उसी के बाद Monday को कल 35 question 20 minute में mock test 1, mock test 2, mock test 3, mock test 4, mock test 5 तो यह 5 mock test इसी series में continue हो जाएंगे जो कि आप bankers way पर पढ़ रहे थे इस तरीके से तो जो bankers way पर पढ़ रहे थे यह 700 question series के ही आगे 5 special mock मैंने आपके लिए रगाए हैं तो class होगी bankers way पर subscribe कर देना तो पहली class मैंने आपको बताई अनक्याडमी पर free class होगी मेरी profile में जाके free class दूसरी class होगी 5 बजे bankers way पर और जो आखरी तीसरी class होगी उसका schedule कुछ इस तरीके से है कि Monday को मैं पढ़ा रहा हूं mensuration 2D Tuesday को पढ़ा हूंगा mensuration 3D और Wednesday, Thursday, Friday best 100 arithmetic के set 1, set 2, set 3 मेरे YouTube channel पर जिसका नाम है maths by arun sir जाके आप इसको subscribe कर लेंगे timing होगी 7 pm to 8 pm उम्मीद करता हूं साथियों कि धाई घंटे आपको मेरे साथ जुनना है light classes के लिए बस जादा वक्त नहीं मांग रहा हूं 5-6 दिन है, धाई घंटे जुरिए रोज timing एक बार note फिर से कर लीजिए सब लोग ये लीजिए timing एक बार फिर से note कर लीजिएगा 9.30, 5-6, 7-8 ठीक है ये timing है आने वाले 5 दिनों की धाई घंटे ही आपको class attend करनी है और PDF के लिए आप Telegram जोइन कर लेंगे Telegram Maths by Arun sir जाकि उसको join कर लेना है सारे PDF सापको वही मिल जाएंगे और किताबों की मैंने आपको बता है तो ये वाली किताब को आप किले में recommend करूंगा तो I hope कि आपको सारे के सारे जवाब मिल गए होंगे फिर भी अगर कोई सवाल किसी के मन में है तो वो comment box में डाल दीजेगा वहाँ पर मैं आपको reply कर दूँगा धन्यवाद, thank you so much, goodbye